हेलो फ्रेंड्स, जोहार झारखंड। दोस्तों, झारखंड पंचायत चुनाव की तैयारियां अब और जोर शोरों से होने लगी है और साथ ही पंचायत चुनाव अब शीघ्र ही होता हुआ प्रतीत हो रहा है। क्यों? क्योंकि अब जो विभिन्न राजनीतिक दल हैं वह भी चुनावी कार्यक्रम अपना शुरू कर दिए हैं। कहने का तात्पर्य है कि इस बार 2022 में होने वाले पंचायत चुनाव में विभिन्न राजनीतिक दल भी पार्टिसिपेट करेंगे, विभिन्न राजनीतिक दल भी भाग लेने वाले हैं, जो कि बूथ स्तर पर अपनी तैयारी को शुरू कर दिए हैं। विभिन्न राजनीतिक पार्टी बूथ स्तर पे खुद को मजबूत बनाने में लगे हुए हैं। तो इसी को चलिए आज जानते हैं हम आज के इस न्यूज़ में। लेकिन इससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो चलिए बढ़ते हैं हम आज के इस न्यूज़ पे। आप यह देख सकते हैं कि यह न्यूज़ हमारा दैनिक जागरण में प्रकाशित एक न्यूज़ है, जिसे कि मैं यहाँ पे आप सभी को बताने वाला हूँ। तो झारखंड पंचायत चुनाव, पंचायत चुनाव की तैयारी में जुटे राजनीतिक दल, झामुमो ने शुरू की संगठन बूथ स्तर पर तैयारी। तो राजनीतिक दल जुट चुके हैं और उनमें से झामुमो ने संगठन बूथ स्तर पर तैयारी भी अपनी सुनिश्चित करनी शुरू कर दी है। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में वार्ड सदस्य से लेकर जिला परिषद सदस्य के चुनाव में झामुमो कार्यकर्ताओं को उतारने एवं उनकी जीत सुनिश्चित कराने पर बल दिया गया। इसके लिए संगठन को बूथ स्तर पर मजबूत करते हुए इसकी सूची देने का निर्देश दिया गया। यह न्यूज गढ़वा जांच की है। झामुमो नेताओं एवं कार्यकर्ताओं की बैठक शनिवार को कल्याणपुर स्थित मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर के आवास पर हुई। इसमें मंत्री की उपस्थिति में संगठन की मजबूती एवं त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव पर विस्तृत रूप से चर्चा की गई। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में वार्ड सदस्य से लेकर जिला परिषद सदस्य के चुनाव में झामुमो कार्यकर्ताओं को उतारने एवं उनकी जीत सुनिश्चित करने पर बल दिया गया। इसके लिए संगठन को बूथ स्तर पर मजबूत करते हुए इसकी सूची देने का भी निर्देश दिया गया है। पंचायत चुनाव की तैयारी में जुटा झामुमो जिला अध्यक्ष तनवीर आलम खान की अध्यक्षता में आयोजित इस बैठक में सक्षम कार्यकर्ता जिनकी पकड़ जनता में है, उन्हें विभिन्न पदों पर उम्मीदवार बनाने का निर्णय लिया गया। यानी कि जो विभिन्न राजनीतिक दल के जो कार्यकर्ता हैं, जिनकी पकड़ जनता में है, उसके बूथ में है, उसे यहाँ पे उम्मीदवार बनाने का निर्णय लिया गया है। साथ ही मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर द्वारा कराए जा रहे कल्याणकारी कार्यों का प्रचार प्रसार हर बूथ हर मतदाता तक कराने के लिए अभियान चलाने का निर्णय लिया गया है। कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए मंत्री ने कहा कि हमारी पार्टी के एक एक कार्यकर्ता प्रत्येक बूथ पर सक्रिय हैं। क्षेत्र के दस दस प्रभावशाली ने व्यक्तियों को हर बूथ में जोड़ें ताकि संगठन मजबूत हो सके। पंद्रह दिनों के अंदर काम पूरा कर सूचित करें। जिला बीस सूत्री उपाध्यक्ष नितेश सिंह ने कहा कि मंत्री मिथिलेश ठाकुर के कारण गढ़वा जिला झामुमो संगठन सबसे मजबूत है। संगठन को सक्रिय करने की आवश्यकता है। वह जिला को विकसित साधन संपन्न जिला बनाने के लिए लगातार कार्य कर रहे हैं। इनके प्रयास से गढ़वा जिला में हर क्षेत्र में विकास कार्य हो रहा है। राज्य सरकार से लगातार विकास कार्यों के लिए राशि गढ़वा जिला भेज रहे हैं। इनके कार्यों का बूथ स्तर तक प्रचार प्रसार करने से हमारे संगठन को काफ़ी बल मिलेगा। यथाशीघ्र पंचायत चुनाव के लिए हर प्रखंड में झामुमो की मॉनिटरिंग कमेटी बनाए ताकि यह पंचायत चुनाव कार्य का संचालन कर सके। जिला सचिव मनोज ठाकुर ने कहा कि झामुमो जिला कमेटी लगातार संगठनात्मक कार्य योजना बनाकर मॉनिटरिंग कर रही है। जिला कमेटी ने सभी पंचायतों की कमेटियों का चुनाव सफलतापूर्वक संपन्न करा लिया है। शीघ्र ही जिला कमेटी प्रखंड समिति तथा पंचायत समिति का विस्तार पूर्ण कर लिया जाएगा। क्योंकि अब हर एक राजनीतिक दल पंचायत चुनाव में खुद भी भागीदारी निभाने वाले हैं, इसलिए अब सरकार पर यह दबाव और भी बढ़ेगा ताकि पंचायत चुनाव जल्दी से कराए जा सकें। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे बताया कि झामुमो किस प्रकार से संगठन अपनी मजबूत कर रहा है बूथ स्तर पर पंचायत चुनाव में अपनी भागीदारी बढ़ाने के लिए, जनता के बीच खुद को मजबूत करने के लिए। तो इसी प्रकार से और भी अन्य राजनीतिक दल कर रहे हैं, तो यानी कि यह पंचायत चुनाव बहुत जल्द संपन्न होगा। तो इसी प्रकार की और आगे की अपडेट को पाने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम, जोहार।